नमस्कार दोस्तों, gaon kisan में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है पुष्कर। दोस्तों, ये वीडियो आप यूट्यूब के साथ साथ मेरे फेसबुक पेज gaon kisan पे भी देख पाएंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूँ टमाटर की एक ऐसी नई किस्म के बारे में जो कि रोग प्रतिरोधी है। कौन सी है किस्म, क्या कितनी है पैदावार, सारी कुछ जानकारी दूंगा इस वीडियो में। शुरू से लेकर अंत तक पूरा वीडियो देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर देना। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। साथ ही दोस्तों, अगर आपको खेती किसानी से संबंधित, पशुपालन से संबंधित और बागवानी से जुड़ी हुई खबरें पढ़ने के लिए मेरी वेबसाइट gaon kisan डॉट नेट पर भी आ सकते हैं। तो दोस्तों, इधर उधर की बात ना करते हुए सीधे आपको बताते हैं टमाटर की वो नई किस्म जो कि है रोग प्रतिरोधी।
टमाटर का इस्तेमाल लगभग सभी लोग करते हैं। सब्जी के अलावा टमाटर का उपयोग सलाद में भी किया जाता है। इसकी फसल साल भर की जाती है। टमाटर को मानव शरीर के लिए बहुत उपयुक्त माना जाता है क्योंकि इसमें प्रोटीन, कैल्शियम, फास्फोरस और विटामिन सी जैसे तत्व मौजूद होते हैं। अगर आप एक किसान हैं और टमाटर की खेती से अच्छा मुनाफा कमाना चाहते हैं तो आज हम आपके लिए टमाटर की एक ऐसी किस्म के बारे में बताने जा रहे हैं जो अधिक उपज देने के साथ साथ रोग प्रतिरोधी भी है। इस किस्म की बुआई करना किसानों के लिए काफ़ी लाभकारी है। अगर किसान टमाटर की अच्छी फसल लेना चाहते हैं तो इस उन्नत किस्म की बुआई कर सकते हैं। इस किस्म का नाम है अर्का रक्षक। यह किस्म रोग व कीट लगने का अंदेशा कम रहता है। साथ ही ये बता दें कि टमाटर में लगने वाले तीन प्रमुख रोगों का खतरा बना रहता है: पत्ती मोड़क विषाणु, जीवाणु झुलसा, अगेती अंगमारी। टमाटर की फसल में केवल अंगमारी से ही 70 से 100% तक का नुकसान पहुंच सकता है। इसलिए कृषि वैज्ञानिकों ने अपने हुनर से टमाटर की अर्का रक्षक किस्म विकसित की है, जिसमें रोगों से लड़ने की अच्छी क्षमता है, साथ ही कीटों का मुकाबला कर सकती है। बताया जाता है कि साल 2012-13 में मणिपुर के बिष्णुपुर जिले में रहने वाले किसान टमाटर की फसल को लेकर काफ़ी परेशान थे क्योंकि उनके पास रोग प्रतिरोधक किस्म मौजूद नहीं थी। इस कारण उपज भी कम हो रही थी। किसानों की यह समस्या कृषि वैज्ञानिकों तक पहुंच गई तो उन्होंने टमाटर की अर्का रक्षक किस्म विकसित की। इससे किसानों को रूबरू कराया। इस किस्म को साल 2010 में भारतीय वैज्ञानिक अनुसंधान संस्थान बेंगलोर के कृषि वैज्ञानिक डॉक्टर ए टी सदाशिव ने विकसित किया था। बताया जाता है कि कृषि वैज्ञानिकों ने पहले करीब 230 किसानों को अर्का रक्षक किस्म के बारे में जानकारी दी। उन्होंने किसानों के बीच जाकर इसका प्रदर्शन भी किया और खेतों में जाकर परीक्षण भी। खास बात यह है कि टमाटर की अर्का रक्षक भारत की पहली त्रिगुणित रोग प्रतिरोधी किस्म है। त्रिगुणित का मतलब होता है तीन रोग, पत्ती मोड़क विषाणु, जीवाणु झुलसा और अगेती अंगमारी से रक्षा करने वाली किस्म। इस किस्म का एक पौधा करीब 18 किलो टमाटर देता है। इसकी आरंभिक उपज 75 से 80 टन प्रति हेक्टेयर है।
इसके फल गोल और बड़े होते हैं और इसका रंग गहरा लाल रंग का होता है। इसके साथ ही टमाटर का वजन 90 से 100 ग्राम तक का होता है। इसके फल ठोस होते हैं, इसलिए इन्हें दूर दराज के बाजार तक ले जाना आसान होता है। इसके अलावा प्रसंस्करण के लिए अनुकूल माना गया है। खास बात यह है कि टमाटर की अर्का रक्षक किस्म की सफलता की वजह से कई देशों में इसकी बीज की मांग रहती है। इस मांग को पूरा करने के लिए बीज की बड़ी मात्रा में उत्पादन किया जाता है। इस किस्म से दक्षिण के राज्य जैसे आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु और तेलंगाना के किसानों को लगभग पाँच हजार करोड़ रुपए की कमाई हुई है। इसके अलावा देश के कई राज्यों में इस किस्म की बुआई की जा रही है। नमस्कार, धन्यवाद।
तो दोस्तों, ये मेरा वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर देना। चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, क्योंकि बेल आइकन जब प्रेस करेंगे तो मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा आप तक सबसे पहले। तो दोस्तों, फिर मिलूंगा किसी नए वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, शुक्रिया, जय हिंद।